दोस्तों, आज हम सीखेंगे whatsapp backup delete kaise करते हैं। अगर आप अपने whatsapp का बैकअप डिलीट कर देंगे, इसके बाद कोई भी बंदा आपके whatsapp backup को रिस्टोर नहीं कर पाएगा। इसके लिए पहले आपको ये देखना है कि आपने whatsapp का जो बैकअप है किस जीमेल आईडी में लिया है। इसके लिए आपको whatsapp को ओपन करके ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है और सेटिंग्स में आ जाना है। यहाँ पर आपको चैट सेटिंग को ओपन करना है, नीचे आना है, यहाँ आपको chat backup पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको गूगल अकाउंट पर क्लिक करके यहाँ पर आपको चेक कर लेना है कौन सी वाली जीमेल आईडी में आपने whatsapp का बैकअप अपलोड किया है। यहाँ पर आप देख लीजिए, मैंने ये वाली जीमेल आईडी में अपलोड किया है, बस जीमेल आईडी चेक कर लेना है। और इसके बाद यहाँ पर अगर आप चाहते हैं बैकअप को डिलीट करने के बाद दोबारा से बैकअप सेव ना हो, तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग करना होगी, बैकअप टू google drive. आपको यहाँ पर इसे नेवर पर सेट कर देना है। इससे क्या होगा दोस्तों, बैकअप को डिलीट करने के बाद दोबारा से बैकअप दोस्तों आपका अपलोड नहीं होगा google drive में। ठीक है, अब यहां से आपको whatsapp को बंद करना है और आपके मोबाइल में एक ऐप होगा, आप देखेंगे आपको मिल जाएगा ऊपर ही, यहां पर आप देख लीजिए ये वाला google drive, इसका नाम है ड्राइव। ये वाला ऐप आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको देख लेना है जिस जीमेल आईडी में आपने whatsapp का बैकअप लिया था वही वाली जीमेल आईडी यहाँ पर लॉगिन होना चाहिए। जैसे कि मैंने ऊपर क्लिक किया, आप देख लीजिए यही वाली जीमेल आईडी में मैंने whatsapp का बैकअप लिया था। अब यहाँ पर ऊपर में थ्री लाइन पर क्लिक करना है। यहाँ पर नीचे में दोस्तों ऑप्शन मिलेगा बैकअप्स, आप देख सकते हैं, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर कुछ टाइम पेज लोड होगा और यहाँ पर आपको whatsapp का बैकअप दिखाई देगा। लास्ट बैकअप कब हुआ था वो भी दिखाई देगा। ऊपर में यहाँ पर आप देखेंगे ये मेरे मोबाइल का बैकअप है और नीचे whatsapp का बैकअप। तो whatsapp का बैकअप अगर आपको डिलीट करना है तो यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, इसके बाद डिलीट बैकअप पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात मैं बता दूं, अगर आप whatsapp का बैकअप डिलीट कर देंगे और आप whatsapp को इंस्टॉल करेंगे तो आपकी जो चैट है उसका, उसको आप रिस्टोर नहीं कर पाएंगे, आपकी जो चैट है वो वापस नहीं आएगी। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर मैं डिलीट पर क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर whatsapp का जो बैकअप है वो डिलीट हो गया। इस तरह से आप whatsapp के बैकअप को डिलीट कर सकते हैं। बस यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है, अगर आप चाहते हैं दोबारा से बैकअप ना हो तो आपको इसे नेवर पर सेट करना है और दोबारा से अगर आप बैकअप लेना चाहते हैं तो फिर आप यहाँ पर डेली, वीकली, मंथली पर सेट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, शेयर भी कर देना।